हाई फ्रेंड्स मेरे यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज मैं कलाकंद का रेश्पी बनाने जा रही हूँ विडियो पसंद है तो लाइक किजिए सस्क्राब किजिए आये मैं रेश्पी दिखाती हूँ मैंने गैस पर प्राइपेन रख दिया है मैं अब गैस को आउन कर लेती हूँ अब मैं इसमें दो कब दूट डाल रही हूँ दो मिनट के लिए आप इसमें धाकन लगा दीजिए आधा को टोड़ी आप इसमें चिनी डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिला लीजिए तब तक मिलाना जब तक आपका दूद में चिनी अच्छे से घूल न जाए तब तक आप इसे मिलाते रहें चिन्नी अच्छे से घूल गया है अब मैं इसमें दो कुटी हुई लाइची डाल रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिला दे रही हूँ मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है अब मैं इसे मसल लेती हूँ मैंने पनीर को मसल लिया है अब मैं इसे दूद में थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ और इसे आप अच्छे से मिला लीजिए आपको तब तक मिलाना है जब तक आपका पनीर अच्छे से दूद ना सोख ले तब तक आप इसे मिलाते रहे पनीर अच्छे से दूद को सोख लिया है अब मैं इसमें चार चमच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ और इसे आप अच्छे से मिला दीजिए मिलाते हुए मुझे पांच मिनट हो गया है अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ अब इसे दस मिनट के लिए आप सेट होने के लिए फ्रीज में रख दीजिए मेरा कलकंत सेट हो गया है यह बहुत इकम समय में जटबट बनकर तयार हो जाता है अगर आपको पसंदार रेश्पी तो मेरे वीडियो को कमेंट करके जरूर बताए ठांक्यू